नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका मेडिकल गुरू टिलन पर आज हम हम हुआईक्यू 400 टाब्लेट के बारे में पूरी जानगार लेने वाले हैं हुआईक्यू टाब्लेट का मुक्यत प्योग मलेरिया की समस्या दूर करने के लिए कि आ जाता है आईए इस टाब्लेट के बारे में आदे कुष्तार से जानते हैं यह टाब्लेट का इसे काम करती है, कहां इस्तेमाल होती है इस टाब्लेट के क्या बेनिफिट सही, क्या साइडेपेक्स सही इस टाबलेट से जुड़ एस भी सावलों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को आखिर तक दरूर देखे इपका Laboratories Company की 10 टाबलेट की यह श्रिप आपको 133 रुपई में किसी भी medical stores पे आसा निशी मिल जाएगी बात करते हैं इस टाबलेट में मौझूद कंटेंड के बारे में HYQ टाबलेट में Hydroxy Chloroquine Cellpate IP 400MG यह कंटेंड समाश्ट है इसमें मौझूद Hydroxy Chloroquine यह यह disease-modified anti-remitted drug है यह inflammation और जोडों में दर्थ का कारण बनने वाले immune system की आत्यादिक activity को दबा कर काम करता है यह बुनियादी रोग की प्रगर्ति को दिमा करता है बात करते हैं इस्टाबल के उज़ेश की डॉक्टरी शेकिन की समश्चा में इस्तमाल करते हैं इसका उप्योग रुमेटाइड आर्थराइटिस की समश्चा दूर करने के लिए किया जाता है और साथ ही मलेरिया की समश्चा और साथ ही सिस्टेमिक लुपस एरिटमेटाशिस की समश्चा दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस्टाबल के इस्तमाल करते हैं यह यक लंबे समय तक रहने वाली सुजन और जलन की बिमारी है जो तब होती है जब आपके शिरिर की प्रति रख्षा प्रणाली आपके उत्तो को और रंगो को नुक्सान पहुचाना शुरू कर देती है लुपस के कारण होने वाली सुजन और जलन शिरिर की कई अलग-अलग प्रणालियों को प्रबाईद कर सकती है इसमें जोड, तोचा, गुर्दे, रक्तकोशिकाई, मस्तिश्क, रदय और फेपडे यह शामिल है इस समशा को दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस टाबलेट का इस्तमाल करते है बात करते है इस टाबलेट से उनिवाले साइडिपेक की इस टाबलेट में में जुद कंटेंट से आलर्जी है तो आपको साइडिपेक हो सकते है इस बताएगाई साइडिपेक महसुस हो तो तुरों डॉक्टर से संपर करे इस टाबलेट से आपको धुद कंटेंट से आलर्जी है या फिर कोई साइडिपेक महसुस होते है तो इस टाबलेट के इस्तमाल ना करे यदि आपको और मेडिशिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को दरूर इंपहं करे ताकि आपको और डॉस या फिर ड्रग इंट्राक्शिन ना हो यदि इस टाबलेट के इस्तमाल गरवोती मैला या फिर संपन करने वाली मैला को करना हो तो गाना कलाजिस्स की सला जरूर ले उसके बाद इस टाबलेट के इस्तमाल करे यदि आपको लिवर या फिर किनने से जुड़ी कोई भी समश्या हो तो इस टाबलेट के इस्तमा डॉक्टर केस अला के अनुसर करी यह टाबलेट लेने से पहले यह फिर बाद में अलकोल का प्रविग ना करी और साथी यह टाबलेट लेने के बाद ड्रैविंग ना करी बात करते हैं इस टाबलेट के डोस के बारे में आप अपनी समस्चा और रेज बता कर इस टाबलेट का डोस आप अपने डॉक्टर या फिर फार्माशीस चे पूत ले याद रखे दोस्तो हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है इसलिए रोगी किस्तिती रोगी के आयू और अन्यकारनों के आदार पर इस टाबलेट का डोस अलग हो सकता है इसलिए इस टाबलेट के इस्तमाल डॉक्टर के सला के अनुसार करें अडल्ट वेक्ती दिन में एक है फिर दो टाबलेट खाना खाने के बाद ले सकते है जा फिर अपने डॉक्टर के सला के अनुसार भी इस टाबलेट के इस्तमाल कर सकते है दोस्तों इदे आपको इस वीडियो से हेलफूल इंवर्मेशन मेली हो तो वीडियो को लाइक करे और मेडिकल गुरु चैनल को सब्सक्राइब करे और साथी बेलोकन दबाई ताके आपको आगे आने वाली वीडियो की नूटिफिक्रिशन मिलती रही यहोई उडियोजेक निकले धन्यवार